सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। देखिए, बात हम SSC MATHEMATICS की कर रहे थे। क्योंकि आप जानते हैं जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं इसमें एसएससी के लेवल के जो भी होते हैं, एसजीएल वगैरह जितने भी होते हैं, उसमें मैथमेटिक्स आती है, सिंपल अर्थमेटिक आती है, एक एडवांस मैथ भी आती है। उसमें हमने Indices and Surds का फंडा हमने अपलोड कर दिया है, आपने देख लिया होगा। फिर भी मैं कह रहा हूँ कि मैं I am not the single person who is making the video, so many videos are already you are having on the YouTube, but it is my प्रयास, ये मेरा प्रयास है कि मैं जितना बेहतर कर सकता हूँ कर रहा हूँ। ये मैं Rakesh Yadav सर की जो बुक है SSC MATHEMATICS की, क्योंकि वो उनकी बुक क्या है, उन्होंने बहुत सारे पेपर्स को कंपाइल करके एक बुक बना दी है, उसके solution प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो ये Surds का कंसेप्ट बता चुके हैं, इसके क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं, इसका solution कैसे निकाला जाता है। वैसे तो ट्रिक्स होती हैं, लेकिन हर जगह ट्रिक्स नहीं लगती हैं, लेकिन जितनी स्पीड से आप काम कर सकते हैं वो स्पीड लगती है। ठीक है, क्वेश्चन पहला है आपका fifteen root ten plus root five, root ten plus root twenty plus root forty plus root minus root five minus root eighty. अगर मैं ये कहूँ कि आप सबके रूट के मान निकालिए, रखिए, कैलकुलेट करिए, वो आंसर निकालिए, तो हालत खराब हो जाएगी। देखिए, एक चीज़ हमको दिख रही है, क्या कुछ कॉमन दिख रहा है? हमको दिख रहा है फाइव, ये जो टेन है, ट्वेंटी है, फोर्टी है, एट्टी है, फाइव है, टेन है, फाइव है, सब फाइव के फैक्टर्स हैं। तो हम ऐसा करते हैं रूट फाइव बाहर निकाल लेते हैं। क्या उसका यूज होगा हमको नहीं मालूम। हमने कहा इसको हल्का करने के लिए हम क्या करेंगे, ये फिफ्टीन लिखा है ना, अब हम इससे कॉमन रूट फाइव ले लेते हैं। ठीक, अब देखो जब आप रूट टू से रूट फाइव निकालोगे तो रूट टू बचेगा, प्लस यहाँ वन बचेगा। क्या होगा हमको नहीं मालूम, हम इसको हल्का कर रहे हैं। हमने नीचे से भी रूट फाइव कॉमन ले लिया है ना। जब रूट टेन से रूट फाइव बाहर निकाला तो यहाँ रूट टू बचेगा, इससे पाँच निकालोगे पाँच चौको बीस, चार से डिवाइड हो जाएगा, रूट का फोर बचेगा। अब आप कहेंगे रूट फोर तो टू होता है, बाद में लिख देंगे हम। यहाँ से फाइव निकाला, पन्ना अट्ठे चालीस, रूट आठ बचेगा, यहाँ से वन बचेगा, यहाँ से फाइव निकाला तो सोलह पंचे अस्सी, रूट का सोलह बचेगा। समझ में बात आ गई। हमने क्या किया, हमने केवल चूंकि दोनों ऊपर नीचे से रूट फाइव कॉमन हो सकता था इसे ले लिया हमने, इस रूट फाइव से रूट फाइव को कैंसिल कर दिया। अभी क्या होगा हमको नहीं मालूम। अब देखिए ऊपर तो आपका रूट टू प्लस वन लिखा रहेगा, जरा इसको देखिए। अब इसको हल्का करते हैं, रूट टू का कुछ कर नहीं सकते, सिंगल है, लिखा रहने दीजिए। रूट फोर की वैल्यू टू होती है, आप जानते हैं। देखो रूट एट कैसे निकलता है, और रूट का नियम होता है कि इसके प्राइम फैक्टर करिए, अभाज्य गुणनखंड, और दो टुकड़े में से एक टुकड़ा बाहर निकाल लीजिएगा। इन दो टुकड़े में से एक टुकड़ा बाहर निकलेगा और अंदर एक रूट टू बचेगा। ठीक है, ये हो गया माइनस का वन और रूट सोलह की वैल्यू चार होती है। ये समझ में आ गई बात। अब कुछ कैलकुलेशन दिख रहा है आपको, क्या होगा हमको नहीं मालूम, बार बार हम यही कह रहे हैं। रूट टू प्लस वन, नीचे देखिए जरा, इसमें आएगा नहीं, हम ऊपर लिख रहे हैं इसको, है ना। तो हमने क्या कहा, ये फिफ्टीन है, रूट टू प्लस वन, नीचे देखिए क्या है, देखिए root two plus two root two, दोबारा है ना, रूट टू को आप एक्स मान लीजिए तो x plus two x three x हो जाएगा, तो ये थ्री रूट टू हो जाएगा, है ना। और ये देखिए माइनस का फोर माइनस का वन माइनस का फाइव और माइनस का फाइव और प्लस का टू माइनस का थ्री, थ्री रूट टू माइनस का थ्री आ गया, ठीक है। अब थोड़ा और इसको कैलकुलेट करते हैं, यहाँ तक बात तो पहुँच गई होगी आपकी। अब क्या करेंगे, नीचे से आपको थ्री कॉमन दिख रहा होगा, ले लीजिए थ्री कॉमन। अच्छा ऊपर जो लिखा हो तो लिखा रहने दीजिए, ऊपर है फिफ्टीन, राइटिंग थोड़ा गंदी है फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ साफ लेटर लिखें। यहाँ से थ्री common, root two minus one, ये तीन पच्चीस पंद्रह, तो ऊपर आएगा five root two plus one upon root two minus one, यही आपका आंसर है। लेकिन कभी भी रूट का आंसर डिनोमिनेटर में नहीं आता है, मतलब नीचे का रूट है तो उसे हटा देना पड़ेगा। उसका तरीका होता है, इसका कंजुगेट होता है संयुग्मी। संयुग्मी का मतलब अगर ए प्लस रूट बी है ना, इसका संयुग्मी होता है ए माइनस रूट बी, मतलब रूट का साइन आप चेंज कर दीजिए, कोई एक साइन चेंज कर दीजिए। जैसे रूट टू माइनस वन है तो हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर देंगे, रूट टू प्लस वन से, रूट टू माइनस वन का रूट टू प्लस वन होता है। तो ऊपर साफ साफ दिख रहा है कि भाई ये तो दो चीज़ें एक साथ लिखी हुई हैं, तो ये आएगा five root two plus one का होल स्क्वायर, और नीचे आप फैक्टर जानते हैं, अगर एक ब्रैकेट में ए माइनस बी हो, एक में ए प्लस बी हो, तो हमारे पास एक गुणनखंड पढ़ाया गया है, अगर एक ब्रैकेट में ए प्लस बी हो, एक में ए माइनस बी हो, तो A square minus B square होता है, तो रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर होता है, है ना। अब इसका होल स्क्वायर ऊपर खोल दीजिए, फाइव, यहाँ पर लगेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो A square plus B square plus two A B, क्या लिख रहा हूँ भाई, और अपान में रूट टू का स्क्वायर टू माइनस वन, ये तो वन बचेगा, तो ऊपर हो गया फाइव, ब्रैकेट में आएगा three plus two root two, तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। अगर देखिए ध्यान से, हमको तीन मिनट पाँच मिनट क्वेश्चन को लगाने में लगे, पाँच मिनट इसलिए लगे कि मैं आपसे बातें भी कर रहा हूँ, तो इसको बहुत कम कर दो तो एक से डेढ़ मिनट के अंदर ही क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। तो ये आपका three plus two root two बाहर फाइव आ रहा है, ये आपका ऑप्शन नंबर सी इसमें सही है, पहले का सी पार्ट इसका सही है ना। तो this is part आगे पीछे हो सकते हैं, वो मैं तो इस बुक में लिखा है इसलिए मैं बता रहा हूँ।
देखिए सेकंड क्वेश्चन में वैसे तो कुछ नहीं है, गुणा भाग है केवल, लेकिन वो दिए हैं ये जानने के लिए कि आपको कुछ स्क्वायर रूट ये सब की जानकारी है कि नहीं है। लिखा रूट अठारह सौ पचहत्तर बटे रूट तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासी डिवाइडेड बाई रूट बारह सौ बटे सात सौ अड़सठ इंटू रूट एक सौ पचहत्तर बटे सत्रह सौ बानवे। देखो सबसे पहले ये भिन्न के रूप में लिखा हुआ है, रूट का हम बात नहीं कर रहे हैं, तो हम जानते हैं जो डिवाइड का साइन है इसको मल्टीप्लाई करके इस संख्या को पलट सकते हैं, ये रूल होता है। तो हम क्या करेंगे, ब्रैकेट के अंदर होगा रूट अठारह सौ पचहत्तर बटे रूट तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासी, ये इंटू हो जाएगा, ये रूट हो जाएगा सात सौ अड़सठ बटे ये रूट बारह सौ हो जाएगा इंटू, ये तो इंटू लिखा ही हुआ है, ब्रैकेट खोल दो उठा करके, और रूट एक सौ पचहत्तर बटे रूट सत्रह सौ बानवे। देखिए मैं रूट की बात नहीं कर रहा हूँ, पहली बात तो जब मल्टीप्लाई में इस प्रकार की संख्याएं होती हैं तो ऊपर ऊपर का गुणा होता है और नीचे नीचे का गुणा होता है, पहली बात। दूसरी बात आपको बताया गया था कि अगर under root A into under root B है इंटू अंडर रूट सी है तो एक रूट के अंदर लिख सकते हैं इसको, है ना। लेकिन एक शर्त है, ये एक दो चीजें एक रूट के अंदर तभी आएंगी जब दोनों में से एक धनात्मक हो कम से कम। अगर दोनों माइनस में है तो रूट के अंदर नहीं आएंगे, रूल समझिएगा। अगर root minus five into root minus four है तो ये एक ब्रैकेट के अंदर एक रूट के अंदर नहीं आते हैं, ये रूल नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा, है ना। यहाँ तो सभी धनात्मक हैं, अच्छी बात है। दूसरी बात आपको ये भी बताया गया है कि अगर root A upon root B हो तो सिंगल रूट के अंदर आ सकते हैं, यानी इसको हम एक सिंगल रूट के अंदर लिख सकते हैं। ऊपर क्या लिखेंगे, अट्ठारह सौ पचहत्तर इंटू सात सौ अड़सठ इंटू एक सौ पचहत्तर बटे तीन हजार आठ सौ अट्ठासी गुणित बारह सौ गुणित सत्रह सौ बानवे। ये तो आप को समझ में आ गया होगा। अब इसको कट कैसे करें, देखो एक बात ध्यान रखिएगा, ये आपका आपकी मर्जी है, आप किससे किसको कैंसिल करते हैं, जो जिससे कैंसिल हो जाए। डिविजिबिलिटी रूल आप जानते हैं, बहुत ज़्यादा तीन से कैंसिल होंगे, पाँच से होंगे और दो से होंगे। देखो ये साफ साफ दिख रहा है, पाँच से कट रहा है, ये भी पाँच से कट रहा है, तो इसको पाँच से काट दो और इसको पाँच से काट दो, ये भी और, और कहीं पाँच से कट नहीं रहा, या तो इसको तीन से काट दो, इसको तीन से काट दो, जो आपकी मर्जी हो। इसको पाँच से काटते हैं, तो देखो पाँच तिया पंद्रह, तीन अठारह सैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, दो सैंतीस, पच्चीस, पचम पच्चीस, तीन सौ पचहत्तर आएगा। और ये पाँच से कटेगा कितना आएगा, पाँच दूनी दस, दो बारह बीस होगा, पाँच चौको बीस, दो सौ चालीस आएगा। देखो चार दो छः, ये तीन से कट जाएगा, और ये सात तीन दस पाँच पंद्रह, ये भी तीन से कट जाएगा। दोनों को तीन से काट दो, तीन से काटोगे तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, तीस पच पंद्रह, ये तीन से कट जाएगा। तेरह आठ चौबीस, ये अस्सी आएगा। ये पाँच से कट जाएगा, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, ये सोलह पंचे अस्सी। बस यहीं पे गाड़ी हम रोके दे रहे हैं, क्योंकि इन्होंने क्वेश्चन ये दिया है ये एक्स लिखा हुआ है पूरा, और आपसे कह रहे हैं कि अगर एक्स लिखा है तो रूट एक्स निकालो। तो सिंपल सी बात है, अगर एक्स पूर्ण संख्या आएगी तभी आप काम चला पाओगे। तो जो बची संख्या हम पहले ऊपर लिखते हैं, फिर इसको कैंसिल करते हैं। ये संख्या हमने ऊपर लिख दी है जो बची हुई संख्या है। आप एक ही में काटिएगा, हमारे पास चूंकि जगह की कमी और कैमरे की रीच है तो उसी हिसाब से कैंसिल कर रहे हैं। देखो पच्चीस और सोलह को छुएंगे नहीं हम, और छू भी नहीं सकते, कुछ कैंसिल भी नहीं हो रहा है। आप जरा शुरू करिए, इसको भी अभी हम छू नहीं सकते, इसको और इसको देखते हैं, उठाते हैं, उठा देखिए दो, चार से कट रहा है, चार एकम चार, दो चार से अट्ठाईस और चार दूनी आठ, हाँ चार से कट जाएगा। चार से काटो इसको, चार चौक सोलह, एक सत्रह उन्नीस, चार चौक सोलह, तीन उन्नीस बत्तीस, चार बत्तीस, ये चार से कट जाएगा। चार एकम चार, तीन सात छत्तीस, चार नियम छत्तीस, चार दूनी आठ, एक सौ बानवे आ गया। अब चार से कट जाएगा, ये तो चार से कट रहा है, ये भी कट रहा है। चार एकम चार, चार एकम चार, चार दूनी आठ, ये कटेगा चार चौक सोलह, तीन चरवट बत्तीस। ठीक है, इतना तो काम हो गया। अब जरा इसको इसको देख लो, ये सात से कट रहा है। अब ये देखना पड़ेगा आपको थोड़ा सा, क्योंकि वो एक दो तीन चार पाँच छः सात, तीन संख्याओं से तो जोड़ना घटाना हमको आता है ना, डिवाइड वगैरह करना। सात से काट दो तो कितना आएगा, सात दूनी चौदह, तीन पैंतीस, सात पन्ना पैंतीस, सात से काटो। अब आपको मालूम है एक सौ बारह किस टेबल में आता है, सात बढ़ जाता है, सोलह सत्ते एक सौ बारह। कम से कम भैया इस प्रकार की वो संख्याएं आपको मालूम होना चाहिए। सोलह पंचे सोलह से छियानवे, सोलह सत्ते एक सौ बारह होता है। ठीक है, अब जरा इसकी गाड़ी देखते हैं। ये चार से कटेगा, ये भी चार से कटेगा, चार से काट दो, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार से काटो, चार नियम छत्तीस, दो और अट्ठाईस, चार से अट्ठाईस, चार दूनी आठ। ठीक, अभी वैसे तो कट बारह से भी जा, जाएगा, बारह की टेबल आपको याद नहीं होगी, याद है, चलिए ठीक, बारह से काट दो, बारह एक कम बारह, इसको काटो बारह से, कितना आएगा, बारह, बारह पंचे बारह पंचे सात, पचपन बहत्तर, बासठ चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे, एक सत्तानवे, बारह एक कम बारह, कट गया। अब क्या बचा देखो ध्यान से, ऊपर पच्चीस इंटू पच्चीस है, दो बार है ना, तो एक पच्चीस बाहर हो गया, नीचे इक्यासी का नौ बाहर हो गया, सोलह गुणित सोलह का सोलह बाहर हो गया, ये एक्स निकला है ना। उन्होंने कहा अब आप रूट एक्स निकालो, यानी अब आप कहेंगे रूट तो है जी नहीं, एक्स निकला है तो आपसे कह रहे हैं रूट एक्स निकालो, यानी इस संख्या पे फिर रूट चढ़ा दो, पच्चीस बटे नौ इंटू सोलह, तो पच्चीस का रूट पाँच, नौ का तीन, सोलह का चार, पाँच बटे बारह इज योर आंसर. ठीक है, और आपका यहाँ पर सी पार्ट इसमें सही है। तो this is question number two. हम दो दो ही क्वेश्चन अपलोड कर रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा देखो, फिर आराम करो, चाय फिर थोड़ा सा देखो, ठीक, ओके, थैंक यू.